बहुत सारे ऐसे प्लांट होते हैं जिनको ना तो शीट से ग्रो करने की ज़रूरत होती है और ना ही उनको कटिंग से ग्रो करने की ज़रूरत होती है। वो ऐसे प्लांट होते हैं जो डिवाइड होते रहते हैं और अपने आप ही ढेरों प्लांट बन जाते हैं। गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब? I hope आप अच्छे होंगे, मैं भी ठीक हूँ। तो आज मैं आपको ऐसे प्लांट बताऊँगी जो डिवाइड होते रहते हैं और उनको आप अलग करके ढेरों प्लांट बना सकते हैं। तो सबसे पहला प्लांट आता है ये सिंगोनियम। सिंगोनियम आपको नर्सरी से एक बार लाना होता है, ये सौ या एक सौ बीस रुपये में मिल जाता है। फिर इसको डिवाइड करके आप अलग-अलग ऐसे छोटे-छोटे पोट में इन प्लांट को लगा सकते हैं। सिंगोनियम प्लांट्स के नोड एरिया में रूट्स निकलते रहते हैं और उन्हीं रूट्स को आप अलग करके अलग से नया पौधा तैयार कर सकते हैं, तो ये एक से अनेकों बन जाते हैं। दूसरा प्लांट है ये लेडी पाम। ये भी बहुत ही प्यारा प्लांट है। नर्सरी से आपको या डेढ़ सौ या दो सौ रुपये में प्लांट मिल जाता है। ये इंडोर वाला प्लांट है, कम देखभाल में चलता है, बहुत ही हार्डी प्लांट है और इसको भी आप डिवाइड करके एक से अनेकों बना सकते हैं। यानी ये भी रूट्स में से बहुत सारे छोटे-छोटे बेबी प्लांट निकालता है और उन्हीं को आप अलग करके अलग गमले में लगाकर ढेरों प्लांट बना सकते हैं। और ये कम देखभाल में तो चलता ही है, इसको पानी भी कम देना होता है और ये जो प्लांट है ये डेकोरेट के तौर पे भी काम आता है और इसकी ज़्यादा केयर भी नहीं करनी होती है। बस साल में इसको दो बार खाद दे दो, ये आराम से सर्वाइव करता रहता है। और ये ऐसे बूशी टाइप में बहुत ही प्यारा लगता है। और इस प्लांट्स को बड़े गमले की ज़रूरत होती है, आप इसको चौदह इंच के गमले में लगा सकते हैं। और ये वाला जो प्लांट है ये इंडोर में इसको रखना होता है, धूप इसको कम लगानी होती है। नेक्स्ट है ये स्नेक प्लांट। ये भी डिवाइड होता रहता है। कटिंग से तो वैसे इसको लगा सकते हैं, बट ये ऐसी वैरायटी में आता है। ये बहुत सारे साइड में से बेबी प्लांट निकालता है और उन्हीं को आप डिवाइड करके अलग-अलग गमलों में छोटे-छोटे ऐसे ढेरों प्लांट बना सकते हैं। तो ये छोटे-छोटे पोट में एक से अनेकों बने हुए प्लांट हैं। इसमें अलग-अलग वैरायटी आती है, कुछ बड़े प्लांट आते हैं, कुछ छोटे प्लांट आते हैं। और ये वाला जो प्लांट है ये देखो, एक से अनेक अनेकों बने हुए प्लांट हैं। इनमें से एक निकाल कर मैंने अलग मेरी डीआईवाई बोटल्स में भी लगा रखा है। और ये देखो कितने सारे हो गए हैं इसके अंदर। और ये देखो ये बोटल्स में ही मैंने लगाया हुआ है। ये एक छोटी सी कटिंग लगी थी, उसी से ये दो प्लांट बने थे और ये वाला प्लांट मैंने उसी गमले में से निकाल के अलग से लगाया है।
नेक्स्ट आते हैं ये एरिका पाम के प्लांट। इनको भी आप एक बार ही नर्सरी से ले आएँ, ये आपको सौ या डेढ़ सौ रुपये में छोटा प्लांट मिल जाता है और फिर एक से आप अनेकों बना सकते हैं। ये भी बेबी प्लांट निकालते रहते हैं, ये भी एक से ढेरों बना सकते हैं। तो ये देखो, एक से बहुत सारे बने हुए ये प्लांट हैं और यहाँ इंडोर में रखे हुए हैं और ये दिखाती हूँ आपको, ये ऐसे छोटे-छोटे बेबी प्लांट बनाते रहते हैं और इसमें देखो कितने सारे हैं। इसको धूप में नहीं रखना होता है, साल में इसको दो बार खाद दे दो, कम देखभाल में और कम पानी में चलता है ये वाला प्लांट। और ये ऐसे छोटे-छोटे बेबी प्लांट निकालता है। तो मानसून सीजन आता है तब आप इनको डिवाइड कर सकते हैं और एक से ढेरों बना सकते हैं। नेक्स्ट आता है ये फर्न की वैरायटी और इसको भी आप डिवाइड करके एक से अनेकों बना सकते हैं। नर्सरी से ये आपको डेढ़ सौ या दो सौ रुपये में छोटा प्लांट मिल जाता है, कहीं-कहीं आपको ये सस्ता भी मिल जाता है। तो इसको देखो रूट्स में इसके वैसे तो बल्ब होते हैं, तो इनको आप अलग-अलग करके लगा सकते हैं और एक से अनेकों प्लांट बना सकते हैं। इसको आप हैंगिंग बास्केट में भी लगा सकते हैं। फर्न की तो और भी वैरायटी होती हैं, वो भी एक से अनेकों बन जाते हैं, छोटे-छोटे बल्ब से लगते हैं और कुछ सीड से भी लग जाते हैं। तो ये वाला प्लांट भी एक से अनेकों बनता है, इंडोर वाला है, कम देखभाल में चलता है। और दूसरी वैरायटी है फर्न की, ये है, इसको आप सीड से लगा तो सकते हैं बट इसमें बल्ब होते हैं, अगर उन बल्ब को आप अलग करके डिवाइड करके अलग-अलग पोट में या अलग-अलग हैंगिंग पोट में लगा लो तो लगा सकते हैं। ये वाला भी बहुत ही प्यारा प्लांट है। नेक्स्ट आता है ये युक्का प्लांट। युक्का भी बहुत ही प्यारा प्लांट है। नर्सरी से आपको ये डेढ़ सौ या दो सौ रुपये में मिल जाता है। और ये वाला प्लांट भी छोटे-छोटे बेबी प्लांट निकालता है, यानी इसको भी आपको कटिंग से या सीड से लगाने की ज़रूरत नहीं होती, ये भी डिवाइड होता रहता है। तो इस वाले प्लांट से भी आप अपने गार्डन में एक से अनेकों बना सकते हैं। और ये वाला जो मेरा प्लांट है ये सात साल का है, ये थोड़ी स्लोली ग्रोथ करता है बट ये बहुत ही प्यारा होता है, इंडोर वाला प्लांट होता है। और ये देखो, ये इसी के ही छोटे-छोटे बेबी प्लांट हैं, बिल्कुल ही छोटे-छोटे मैंने डिवाइड करके इस गमले में लगाए थे। और ये देखो, ये वाला जो प्लांट है मेरा दो साल का हो चुका है और ये वाला मेरा एक साल का है। तो ये जो युक्का प्लांट है ये डिवाइड होता रहता है, इसको आप डिवाइड करके लगा सकते हैं। नेक्स्ट प्लांट है ये विनका। विनका यानी सदाबहार। इसको भी आप नर्सरी से एक बार ही ला सकते हैं, यानी एक बार ले आए तो इसके सीड बनते हैं और वो सीड अपने आप ही गिर जाते हैं गमले के अंदर या दूसरे गमले के अंदर तो छोटे छोटे बेबी प्लांट अपने आप ही बन जाते हैं। खुद से इसको लगाने की ना तो ज़रूरत होती है, क्योंकि ये एक से अनेकों अपने आप ही बना देते हैं। और ये वाला मेरा प्लांट देखो, इसमें जब शीड आए तो अपने आप इस गमले के अंदर गिर गए और ये देखो कितने सारे छोटे छोटे बेबी प्लांट बन गए हैं। जब ये थोड़े से और ग्रो हो जाएँगे तो मैं इनको Divide करके यानी अलग अलग निकाल कर अलग अलग पोट में लगा दूँगी। तो ये वाला जो प्लांट है ये अपने आप ही छोटे छोटे प्लांट बना लेता है खुद से ही। और ये देखो, ये एक प्लांट मैंने निकाल के इसमें लगा दिया और दो इसमें लगा दिए। ये बहुत ही जल्दी ग्रोथ भी करता है। नेक्स्ट प्लांट है ये कालांचो। ये भी बहुत ही प्यारा खूबसूरत फ्लावर वाला प्लांट है। ये भी छोटे छोटे अपने आप ही प्लांट निकालता रहता है और एक पत्ती से भी ग्रो हो जाता है। तो इसको भी आपको अलग अलग कटिंग से लगाने की ज़रूरत नहीं है। एक बार लगा लिया तो अपने आप ही रूट से बहुत सारे प्लांट बना लेता है और बहुत ही सुंदर प्लांट है। नेक्स्ट आता है ये स्पाइडर प्लांट। ये भी बहुत ही प्यारा प्लांट है। छोटे छोटे बेबी प्लांट निकालता रहता है। आप इनको Divide करके एक से अनेकों प्लांट बना सकते हैं। ना तो कटिंग से लगाने की ज़रूरत है, ना ही बीज से लगाने की ज़रूरत है। फिर नेक्स्ट आता है ये रेन लिली। ये भी फ्लावरिंग वाला प्लांट है। गर्मियों का बहुत ही प्यारा प्लांट है। ये बल्ब से लगता है। इसको भी आप Divide करके एक से अनेकों बना सकते हैं और ये परमानेंट प्लांट है। बल्ब को आप सेव करके फिर से लगा सकते हैं। फिर नेक्स्ट प्लांट है ये नेस्ट्रेशियम्स। ये भी बहुत ही प्यारा प्लांट है। इसके भी शीट्स बनते हैं और अपने आप ही गमले में गिर जाते हैं। यानी अगर ये मिट्टी में, यानी अगर ज़मीन में लगा होता है तो ये प्लांट कभी भी ख़त्म नहीं होता। इसको बस थोड़ी सी गर्मियों में छाया में रखना होता है और इसके शीट्स गिर गिर के एक से अनेकों प्लांट अपने आप ही बन जाते हैं। वैसे तो शीट से बन जाता है ये वाला प्लांट, बट हमें अगर ये ज़मीन में लगाना हो तो ज़मीन में लगाने के बाद आपको इसको दोबारा लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। यानी एक से आपको अनेकों प्लांट देखने को मिलेंगे। तो फ्रेंड्स, आपको अपने आप बनने वाले प्लांट कैसे लगे? अगर अच्छे लगे हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर न्यू हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। Bye bye friend.